Hello friends, welcome to Aliscience. पिछले वीडियो में हमने प्रोकैरियोटिक कोशिका के बारे में जाना था। इस वीडियो में हम यूकैरियोटिक कोशिका के बारे में जानेंगे। देखो, सबसे पहले यूकैरियोटिक कोशिका होती कौन सी है? यू का मतलब होता है सत्य। यू सब आपको मिलता है, इसका मतलब होता है सत्य। सत्य का अपोजिट यानी असत्य, मिथ्या, उसके लिए हम शब्द काम में लेते हैं शूडो। ये आप नोट कर लें, कई जगह काम आएगा। जैसे सूडोपोडिया, झूठे पैर, तो यू और यू का मतलब होता है सत्य। जैसे आपने नाम सुना है यू बैक्टीरिया, सत्य बैक्टीरिया, तो यू का मतलब होता है सत्य। तो हम अब यूकैरियोटिक कोशिका है, उनमें सत्य प्रकार का कैरियोन, देखो हमने नाम पढ़ा था कैरियोन नाम से बना कैरियोटिक, तो कैरियोन, कैरियोन का मतलब क्या होता है? केंद्र, न्यूक्लियस। तो इनमें ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, सत्य टाइप का केंद्रक पाया जाता है। प्रोकैरियोटिक में हमने पढ़ा था केंद्रक नहीं होता, उसको नाम दिया था हमने केंद्रकाभ या न्यूक्लियोइड, लेकिन यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर सत्य प्रकार का केंद्रक होगा। ठीक है, अब ये जो कोशिका के भाग कौन कौन से होता है, तो देखो सबसे पहले हम जो भाग पढ़ेंगे वो है koshika bhitti, सेल वाल। और ये सेल वाल होती है, ये सेलुलोज की बनी होती है और ये अजैव है, यानी हम बोल सकते हैं ये निर्जीव भाग है, अजैव भाग है, निर्जीव भाग है, नॉन लिविंग पार्ट है, यानी हम इसको बोल सकते हैं कि ये मृत भाग है, लिविंग पार्ट नहीं है, अजैव भाग है ये। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं रिक्तिका। रिक्तिका जो होती है इसका निर्माण दो चीज़ों से होता है। इस तरह होती है जैसे कोशिका है उसमें रिक्तिका यानी खाली जगह, रिक्त स्थान, वैक्यूल कहते हैं, जिसका नाम है इसका वैक्यूल, खाली जगह होती है। और इसकी जो झिल्ली होती है ना, उसका नाम तो होता है टोनोप्लास्ट, और टोनोप्लास्ट है ये जीवित भाग है, यानी सजीव भाग है ये। ठीक है, यानी ये लिविंग पार्ट है, सजीव भाग होता है। लेकिन इसके अंदर भरा रहता है कोई लिक्विड, कोई द्रव इस तरह भरा रहता है। और इसके अंदर जो भरा रहेगा द्रव वो कैसा होता है, वो कहलाएगा रसधानी, और ये होगा अजैव भाग, यानी हम बोल सकते हैं निर्जीव भाग होगा। निर्जीव भाग है, सजीव नहीं है, नॉन लिविंग पार्ट है, नॉन लिविंग पार्ट है, निर्जीव भाग होता है। और उसको कहते हैं हम राजधानी रस, इसके अंदर जो भरा रहेगा वैक्यूल शेप या शेप वैक्यूल भी कह सकते हो। ठीक है, इसके अंदर जो भरा हुआ रहता है। अब इनके अलावा क्या होता है, जीव द्रव्य होता है। अब जीव द्रव्य किसे कहेंगे, जैसे हमारे पास एक कोशिका है, इस कोशिका में केंद्रक भी है और बाहर की तरफ koshika bhitti पाई जा रही है। अब koshika bhitti हटा दे किसी कोशिका की, तो वो अब ये koshika bhitti विहीन कोशिका जो रहेगी उसको हम क्या कहेंगे, जीव द्रव्य कहेंगे। तो जंतु कोशिका में koshika bhitti नहीं होती, तो जंतु कोशिका की कोशिका कैसी होती है, जीव द्रव्य यानी प्रोटोप्लास्ट टाइप की होती है, प्रोटोप्लास्ट। और ये होता है सजीव भाग होता है। ठीक है, ये लिविंग पार्ट है। तो koshika bhitti विहीन कोशिका क्या कहलाएगी, प्रोटोप्लास्ट कहलाएगी। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, इनमें क्या नहीं होती, कोशिका भित्ति नहीं होती, सेल वॉल लेस होती है। The cell wall less cell is known as protoplast, जीव द्रव्य कहेंगे। अब जीव द्रव्य क्या, उसमें क्या क्या चीज़ें आती है, तो उसमें एक तो आती है koshika jhilli. तो देखो ये जो भाग है ये koshika jhilli हो गया। इन सभी के बारे में हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो ये है हमारे पास koshika jhilli. अब इसके अंदर जो भी भरा रहेगा, इसके अंदर जो भी कुछ भरा हुआ है वो सब कहलाएगा जीव द्रव्य, प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। सेल मेम्ब्रेन है और अंदर का जो भी भाग है वो कहलाएगा जीव द्रव्य, प्रोटोप्लाज्म। तो जीव द्रव्य का निर्माण किससे हो गया? जीव द्रव्य का जो निर्माण होता है वो होता है कोशिका द्रव्य और केंद्रक। इसका मतलब क्या है, ये जो केंद्रक है उसको मैं हटा देता हूँ तो इनके अलावा जो भाग बचेगा, इसके अंदर जो भी भाग बचेगा बाहर का, वो सब क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा कोशिका द्रव्य, हाइलोप्लाज्म, ठीक है। और उसके अंदर केंद्रक भी साथ में जोड़ दें, यानी न्यूक्लियस भी साथ में जोड़ देते हैं तो प्रोटोप्लाज्म कहेंगे, न्यूक्लियस के साथ में केंद्रक के साथ में प्रोटोप्लाज्म कहेंगे। और ये भी सजीव भाग होता है और ये भी सजीव भाग है। अब जो भी हम भाग पढ़ेंगे वो सब सजीव है, लिविंग पार्ट है। तो देखो ये लिविंग पार्ट है, इसका सब भाग हम लिविंग पढ़ेंगे अब, ठीक है। अब कोशिका द्रव्य में क्या होता है, कोशिका द्रव्य में कोशिकांग होते हैं, सेल ऑर्गेनेलीज होते हैं, इसके अलग अलग भाग होते हैं कोशिकांग के। अब ये कोशिकांग है, इनको हम तीन ग्रुप में डिवाइड करते हैं। कैसे, किसी में दो झिल्लियाँ पाई जाती है, ऐसे जैसे झिल्ली होती है, दो झिल्लियाँ पाई जाती है, टू मेम्ब्रेन प्रेजेंट होते हैं, डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज, जिसको हम कहते हैं दोहरी झिल्ली आबद्ध कोशिकांग, ठीक है। वो दो टाइप के हैं, एक तो है माइटोकॉन्ड्रिया भी है और प्लास्टिड भी। इनके अलावा केंद्रक भी दो झिल्लियाँ होती है, ठीक है। इसमें भी क्या होती है, दो झिल्ली होती है, डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज है ये, इसमें भी डबल मेम्ब्रेन होगी केंद्रक में भी। तो माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, प्लास्टिड हो गया और केंद्रक हो गया, इनमें कितनी झिल्लियाँ होगी, दो दो झिल्लियाँ होती है। कुछ कोशिकांग होते हैं जिनमें एक ही झिल्ली होती है, जिनको हम कहते हैं गोल्जी बॉडी, गोल्जी काय, ई आर, ई आर मतलब हो गया एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, लाइसोसोम, माइक्रोबॉडीज, माइक्रोबॉडीज भी तीन चार टाइप की होती है जो हम पढ़ेंगे आगे, और साइटोस्केलेटन, कोशिका पंजर इसको कहते हैं, कोशिका पिंजर कहते हैं। तो इनमें कितनी झिल्लियाँ होती है, इन सभी में एक एक झिल्ली है। तो एक झिल्ली वाले गोल्जी बॉडी है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, लाइसोसोम है, माइक्रोबॉडीज है, साइटोस्केलेटन है। दो झिल्ली वाले माइटोकॉन्ड्रिया है, प्लास्टिड है और केंद्रक है, इनमें दो दो झिल्लियाँ पाई जाती है, इनको बाहरी झिल्ली और आंतरिक झिल्ली कहते हैं। और इन सभी के अंदर एक ही झिल्ली होती है। और कुछ कोशिकांग ऐसे होते हैं जिनमें झिल्ली नहीं होती, हम बोल सकते हैं ये नग्न कोशिकांग है, नग्न कोशिकांग है, यानी हम बोल देते हैं they are naked cell organelles. और वो कौन से हैं? वो है राइबोसोम है और सेंट्रियोल है, राइबोसोम और सेंट्रियोल। तो देखिए हमने पढ़ा था प्रोकैरियोटिक कोशिका में झिल्ली आबद्ध कोशिकांग नहीं पाए जाते। इसका मतलब ना तो उनमें केंद्रक था, ना उनमें माइटोकॉन्ड्रिया था, ना प्लास्टिड था, ना गोल्जी बॉडी है, ना ईआर है, लाइसोसोम भी नहीं है, माइक्रोबॉडीज भी नहीं है, साइटोस्केलेटन भी नहीं है। लेकिन उनमें क्या पाया जाता है? राइबोसोम होता है, सेंट्रियोल भी नहीं होता, क्योंकि देखो राइबोसोम में कोई koshika jhilli नहीं होती, कोई झिल्ली नहीं होती। तो देखो koshika jhilli जो होती है उनकी स, इन सभी के अंदर जो झिल्ली होती है ना, उसकी संरचना koshika jhilli के समान ही होती है। तो हम koshika jhilli की संरचना और koshika bhitti की संरचना के बारे में डिटेल से स्टडी करने वाले हैं। तो देखिए एक बार दोबारा रिपीट कर लेते हैं। कोशिका द्रव्य है उसके अंदर क्या आएगा? कोशिकांग आएंगे। इसके अंदर जितने भी कोशिकांग भरे हुए, इनके अलावा जो चीज़ें होती है अजैव पदार्थ के रूप में, जैसे इसके अंदर जल हो गया, ठीक है, कुछ कार्बोहाइड्रेट मिलेंगे, ठीक है, प्रोटीन मिलेगा, कुछ वसा मिलेगी, विटामिन्स मिलते हैं, एंजाइम्स मिलते हैं, इन कोशिकांग इसके अंदर यहाँ पर पानी में घुले हुए रहेंगे, ठीक है। और इनके साथ में क्या रहेंगे? कोशिकांग रहेंगे, जो हमने पढ़ लिए कौन कौन से हैं। तो कोशिका द्रव्य और केंद्रक दोनों को साथ में जोड़ दिया जाए तो क्या कहलाएगा? जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म कहलाएगा। अब प्रोटोप्लाज्म और जीव द्रव्य यानी जो है प्रोटोप्लाज्म या जीव द्रव्य है, इसके साथ में cell membrane koshika jhilli को जोड़ देते हैं तो इसको हम क्या बोलेंगे? जीव द्रव्य प्रोटोप्लास्ट कहते हैं। और अगर प्रोटोप्लास्ट के साथ में हमने जोड़ दिया कि इसको koshika bhitti को, ठीक है, koshika bhitti को, तो वो एक कोशिका बन गई, संपूर्ण कोशिका कंप्लीट सेल बन गई, ठीक है। तो ये है koshika jhilli के अलग अलग कोशिका जिनके बारे में, सॉरी koshika jhilli के नहीं है, यूकैरियोटिक कोशिका के अलग अलग कोशिकांग है जिनके बारे में हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो पहले सबसे हम स्टडी करेंगे koshika bhitti, उसके बाद में हम स्टडी करेंगे koshika jhilli. तो हर एक कोशिकांग का हम अलग अलग वीडियो में स्टडी करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही स्टडी करेंगे। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा तो अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।